hello students, आप सभी का स्वागत है हमारे क्लास class of pawan में। तो Botany ka paper 2 पे वीडियो लेके आए हैं bsc 2nd year वाले स्टूडेंट के लिए। तो किस तरीके से प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं सब कुछ यहाँ बताया जाएगा। वीडियो लास्ट तक देखिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और इसे अपने दोस्तों तक भी शेयर करके हमें सपोर्ट कीजिएगा। ठीक है, तो पहला यूनिट फर्स्ट स्टार्ट करते हैं, जहाँ पे यूनिट फर्स्ट के ए का जो क्वेश्चन है वो है सेल फोल्ड की सहनशीलता या सहिष्णुता का नियम बताना है। ठीक है, तो यहाँ पे देखो एक ग्राफ जैसा मतलब एक दिया हुआ है नीचे। सबसे पहले तो इंट्रोडक्शन इसका देना है, लिखना है। फिर ये ग्राफ जैसा दिया हुआ है जहाँ पे न्यूनतम से उच्चतम सीमा तक बताया गया है। ठीक है, इसको पूरा नोट कीजिएगा। फिर इसके बाद देखो इसके पांच जो सहायक नियम हैं, है ना, वो लिखने हैं। फिर इसके बाद सीमा कार की कारकों की आधुनिक अवधारणा है, उसको भी पूरा लिखना है। ठीक है, यहाँ तक का। ठीक है, फिर इसके बाद आगे बढ़ते हैं हम यूनिट फर्स्ट के बी में, जहाँ प्रकाशीय कारक को बताना है, क्या है प्रकाशीय कारक, और उसके बाद हमको इसका जो महत्व है, ठीक है ना, छह महत्व है, ये भी बताना है, पूरा नोट कीजिएगा। फिर इसके बाद पौधों का प्रकाश, पौधों पर प्रकाश का प्रभाव ये बताना है। ठीक है, जहाँ पे देखिए पहला क्लोरोफिल उत्पादन पर प्रभाव, पौधों के वितरण पर प्रकाश का प्रभाव, रंध्रीय गति पर प्रकाश का प्रभाव। फिर इसके बाद है देखिए चौथा प्रकाश का वाष्पोत्सर्जन की दर पर प्रभाव, पौधों के भागों में कायिक विकास का प्र, प्रकाश का प्रभाव। फिर इसके बाद है देखिए इसको दो अग्रलेखित समूह में विभाजित किया गया है, इस तरीके से देखिए नोट करते जाइएगा ये पूरा। ठीक है, यहाँ तक इसको नोट करते जाना है। फिर आगे बढ़ेंगे हम हमारे यूनिट नंबर दो के ए में, जहाँ पे नाइट्रोजन चक्र के बारे में बताना है। ठीक है, तो नाइट्रोजन चक्र में सबसे पहले इस तरीके से इंट्रोडक्शन देना है, फिर उसके बाद ये डायग्राम आपको बनाना है। ठीक है, फिर आगे बढ़ते हैं हम यूनिट नंबर टू के बी में, जहाँ पे पारिस्थितिक पिरामिड क्या है इसके बारे में बताना है। तो देख लीजिए यहाँ पे एक पारिस्थितिक पिरामिड में इसको नोट करते जाना है, और यहाँ पे देखो इस तरीके से पिरामिडों को जीवों की संख्या के आधार पर बताया गया है। देखो पिरामिड का जो प्रकार है, पहला प्रकार है जीवों की संख्या का पिरामिड, इस तरीके से होता है। ठीक है, इसको पूरा नोट कीजिएगा। फिर इसके बाद जो है जीवों का भार का पिरामिड, जीव भार का पिरामिड, ठीक है, इसको नोट कीजिएगा। फिर इसके बाद देखिए ऊर्जा का पिरामिड, तीन प्रकार के पिरामिड होते हैं। ठीक है, यहाँ तक आपको पूरा लिखना है। फिर आगे बढ़ते हैं यूनिट नंबर थ्री में, जहाँ पे पौधों के जल के अवशोषण एवं स्थानांतरण की क्रियाविधि, इसको समझाना है। देखिए किस तरीके से अवशोषण और स्थानांतरण की क्रियाविधि है। तो पहला है देखिए दो, दो विधियों के द्वारा ये होती है, ठीक है ना, सक्रिय जल अवशोषण और उसके बाद है निष्क्रिय जल अवशोषण। तो ये पूरा नोट करते जाइएगा। सक्रिय के अंतर्गत किसने, रेनर के द्वारा किस तरीके से उसने सिद्धांत दिया, ठीक है, परासरण और अपसरण का सिद्धांत है, अपरासरण का सिद्धांत है, सॉरी, ये नोट कीजिएगा।
यहाँ तक। फिर सक्रिय अवशोषण का जो अपरासन का सिद्धांत है वो पूरा नोट करते जाइएगा। फिर निष्क्रिय निष्क्रिय जल अवशोषण है और ये ग्राफ है, इसको आपको पूरा बनाना है। फिर इसके बाद यहाँ पे देखिए किस तरीके से इसके जो प्रमाण हैं वो जो निम्नानुसार जो दिए हुए हैं वो भी लिखना है तीन तक, ठीक है। फिर इसके बाद आगे बढ़ते हैं यूनिट नंबर फोर में, जहाँ पे क्रेब्स चक्र जो है वो बताना है, ठीक है। तो इस तरीके से देखिए इसको पूरा लिखना है। इस चक्र के जो चरण हैं, है ना, कितने चरणों में ये पूर्ण होती है, यहाँ पे देखिए लाइन से बताया गया है पाँच पॉइंट में, ठीक है। इसको पूरा नोट कीजिएगा। और ये जो दिख रहा है, है ना, इसको भी ग्राफ जो है, ग्राफ सॉरी ये जो चित्र है साइकिल, है ना, क्रेब्स साइकिल, इसको नोट करना है पूरा, ठीक है। यहाँ से देखिए सिक्स सेवन एट नौ एट नाइन टोटल इतने पॉइंट है। फिर इसके बाद क्रेब्स चक्र का जो महत्व है ये भी बताना है आपको यहाँ तक कंप्लीट। फिर आगे बढ़ते हैं हम हमारे लास्ट यूनिट दीप्तकालिता, ठीक है, तो सॉरी दीप्तिकालिता। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले ये बताया गया है कि पुष्पन क्रिया के रूप में पौधों का दीप्तिकाल की प्रति अनुक्रिया प्रदर्शित करना ही दीप्तिकालिता कहलाता है, ठीक है। नोट कीजिएगा पूरा किस तरीके से इसे तीन समूहों में वर्गीकृत किया गया है। देखिए छोटे दिन वाले पौधे, लंबे दिन वाले पौधे, ठीक है, दिवस निरपेक्ष पौधे, इस तरीके से इसको क्लासीफाई किया गया है। तो पूरा नोट करते जाइएगा पूरा यहाँ तक, ठीक है। और ये भी आपको पूरा नोट करना है। देखिए इस तरीके से वीडियो थोड़ा सा मैं रोकते जा रहा हूँ, पॉज करके आप क्या कर दीजिए स्क्रीनशॉट लेते जाइए, ठीक है, यहाँ तक नोट कीजिएगा। फिर इसके बाद ये भी नोट करना है आपको पूरा, ठीक है। तो यहाँ तक है देखिए दीप्तिकालिता का जो दीप्तिकालिता का महत्व जो है, ठीक है ना। तो टोटल पाँच मिनट के प्रश्नों के उत्तर बता दिया हूँ मैं, जो बचा हुआ है उस पर वर्क चल रहा है, जैसे ही कंप्लीट होता है मैं अपलोड कर दूंगा। तो चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और इसे अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिए। तो इसी के साथ मिलता हूँ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।